Welcome to gyan englishka. तो चलिए आज के english sentence स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट सेंटेंस है, चलो कहीं चलते हैं। तो ये अक्सर बोला जाता है जब हम जब हम किसी के साथ बैठे होते हैं या बातचीत कर रहे होते हैं, अचानक से हमें सुझाव देते हैं कि चलो ऐसा करते हैं। तो ऐसा कोई भी सेंटेंस अगर आपको बोलना हो जिसमें आप एक प्रपोज़ल रखें, एक सजेशन रखें, एक सुझाव दें आपस में और कुछ करने की इच्छा रखें, तो आपको ऐसे बोलना पड़ेगा कि चलो कहीं चलते हैं, चलो खाना खा लेते हैं, चलो आज मूवी देख लेते हैं। तो इस तरीके के जो सेंटेंसेस होंगे उनको आप लेट्स से बोलेंगे। लेट्स, ये बोलेंगे आप लेट्स। ये लेट्स कुछ भी नहीं है, ये है let us. इसी let us को हम शॉर्ट में बोल देते हैं लेट्स। तो सेंटेंस बन जाएगा लेट्स गो समवेयर। अगर मान लीजिए आप बोलें कि चलो कुछ खाते हैं, लेट्स ईट समथिंग। चलो डांस करते हैं, लेट्स डांस। तो ये लेट्स का यूज़ हो गया। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, जो अच्छा लगे वो करो। जो अच्छा लगे वो करो, do what you like. Next sentence है, तुमने उससे दिल लगा लिया है। तो you have connected your heart to her. दिल लगा लेना, कनेक्ट हार्ट। कनेक्ट हार्ट का मतलब है दिल लगा लेना, और किस जिससे लगाएंगे उसको बीच में रखना पड़ेगा। तुमने लगा लिया है तो यहाँ पे हमने और लगाया है। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, तुम अपना उल्लू सीधा कर रहे हो। ये कहावत है और इस कहावत को बोलने के लिए आप यूज़ करेंगे इस वर्ड का, इस सेंटेंस का, grinding your own axe. Grinding your own axe. तो सेंटेंस बनेगा you are grinding your own axe. तुम अपना उल्लू सीधा कर रहे हो। तो ये कहावत है, इसलिए आपको ना तो सेंटेंस में उल्लू मिलेगा कहीं, ना सीधा करना मिलेगा। हिंदी में इसको ऐसे बोला जाएगा, इंग्लिश में ऐसे बोला जाएगा। नेक्स्ट सेंटेंस है, ये तो शुक्र है तुम यहाँ आ गए। ये तो शुक्र है तुम यहाँ आ गए। थैंकफुली। इस एक वर्ड का मतलब है ये तो शुक्र है, थैंकफुली। तुम यहाँ आ गए, you came here, thankfully you came here. अगला सेंटेंस देखते हैं, यह तुम्हारे भले के लिए है। यह तुम्हारे भले के लिए है। It's for your betterment. Betterment मतलब भले के लिए, फॉर योर बेटरमेंट, भले के लिए। बेटरमेंट मतलब अच्छा, भलाई। आगे देखते हैं, तुम मेरे जले पर नमक छिड़क रहे हो। सेम ये भी एक कहावत है। तो आपको पता है कहावत हिंदी में अलग तरीके से बोली जाती है, उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन नहीं होता है, उसका बोलने का तरीका अलग होता है। तो ना तो आपको यहाँ सॉल्ट मिलेगा और ना ही जला हुआ मिलेगा। देखिए, you are adding insult to my injury. You are adding insult to my injury. तो add insult to injury, add insult to injury, इसका मतलब होता है जले पे नमक छिड़कना। आगे देखते हैं, कृपया मेरा एक काम कर दो। कृपया मेरा एक काम कर दो। किसी से हम रिक्वेस्ट करते हैं ना कि प्लीज़ मेरा एक काम कर दो, तो आपको बोलना पड़ेगा please do me a favour, please do me a favour.
आगे है, मुझे नींद ना आने की बीमारी है। तो जो नींद ना आने की बीमारी होती है उसके लिए हम एक ही वर्ड यूज़ करते हैं, वो होता है इंसोमनिया। तो इंसोमनिया अगर आप बोल रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि इंसोमनिया मतलब होता है कि नींद ना आना, एक ऐसी डिसीज़ जिसमें इंसान को नींद नहीं आती है। तो सिंपल सेंटेंस बनेगा आई हैव इंसोमनिया। मतलब अगर आपने इतना बोल दिया कि आई हैव इंसोमनिया, इसका मतलब यही हो गया कि आपको नींद नहीं आती, इस टाइप की आपको बीमारी है। लास्ट सेंटेंस है, तुम चाय के दीवाने हो। इसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि तुम्हें चाय का शौक़ है। शौक़ होना मतलब उस चीज़ के प्रति दीवानापन होना। तो शौकीन, शौकीन जो वर्ड होता है उसके लिए हम यूज़ करते हैं इंग्लिश में फॉन्ड। फॉन्ड का मतलब है शौकीन। तो, तो सेंटेंस पूरा बनेगा you are fond of tea, मतलब तुम चाय के शौकीन हो या फिर तुम चाय के दीवाने हो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर कोई भी आपको क्वेरी है, कुछ पूछना चाहते हैं तो ऊपर ही ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, आप या तो यहाँ पूछ सकते हैं या फिर नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट डाल के पूछ सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।